हेलो, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी ठीक होंगे और मेरे Daily Current Affairs के जो सेशंस हम आपके लिए ला रहे हैं वो रेगुलर फॉलो कर रहे होंगे। वीडियो को एंड तक देखा करें। चैनल का सब्सक्रिप्शन अगर आपने नहीं लिया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शाम चार बजे की जो general knowledge quizzes की जो वीडियो आ रही है उसे भी रेगुलर फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए। आइए आज का करंट अफेयर का सेशन 20 फरवरी 2023 के लिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन लेंगे। <clears throat> आइए, किन तीन किन तीन देशों ने ऊर्जा, रक्षा और अर्थव्यवस्था सहित क्षेत्रों में त्रिपक्षीय सहयोग पहल की स्थापना की? तो ये तीन जो देश हैं वो हैं भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात। भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात ने ऊर्जा, रक्षा और अर्थव्यवस्था सहित क्षेत्रों में त्रिपक्षीय सहयोग पहल की स्थापना की है। आगे बढ़ते हैं। महिला प्रीमियर लीग 4 से 26 मार्च तक कहाँ आयोजित की जाएगी? वुमेन्स प्रीमियर लीग, तो इसका आंसर है मुंबई। महिला प्रीमियर लीग का आयोजन मुंबई में 4 से 26 मार्च तक किया जाएगा। 5 फरवरी 2023 को किस देश में 7.8 तीव्रता का भूकंप आया था? तो यह है टर्की। 5 फरवरी 2023 को तुर्की में 7.8 तीव्रता का भूकंप आया, जिसमें कई लोग मारे गए और इमारतें ढह गई। किस देश में खाद्य संकट के दौरान मुख्य भोजन के रूप में चावल की भूसी को बढ़ावा दिया गया था? तो यह है चीन। चीन में खाद्य संकट के दौरान चावल की भूसी को मुख्य भोजन के रूप में प्रचारित किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस शहर में दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक गलियारा परियोजना की आधारशिला रखी? तो यह है तुमकुरु। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में तुमकुरु में दक्षिण भारत की पहली औद्योगिक गलियारा परियोजना की आधारशिला रखी। तो याद रखिएगा तुमकुरु। हाल ही में किस देश को इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी द्वारा ब्लू इकोनॉमी में पायनियर इन्वेस्टर के रूप में नामित किया गया है? तो यह है भारत। इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी द्वारा भारत को ब्लू इकोनॉमी में पायनियर इन्वेस्टर के रूप में नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, सरकार ने <clears throat> वोडाफोन आइडिया के कितने करोड़ रुपए की बकाया ब्याज को इक्विटी में बदलने की मंजूरी दी है? तो ये है 16,133। सरकार ने रुपए के रूपांतरण को मंजूरी दे दी है। इक्विटी में वोडाफोन आइडिया के ब्याज बकाया का 16,133 करोड़ रुपए। वाणी जयराम को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? तो ये है 26 जनवरी 2023। वाणी जयराम को 26 जनवरी 2023 को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था।
छियानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन महाराष्ट्र के किस जिले में शुरू हुआ? तो यह है वर्धा। महाराष्ट्र के वर्धा जिले में छियानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन शुरू हुआ। आगे बढ़ते हैं। पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई किस देश की क्रिकेट टीम के कोच बने हैं? तो ये बने हैं नेपाल। पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई नेपाल की क्रिकेट टीम के कोच बने। आर्थिक सहायता योजना के तहत भारत ने श्रीलंका को कितनी बसें प्रदान की? तो इसका आंसर है पचास। सहायता योजना के तहत श्रीलंका को पचास बसें भारत ने प्रदान की। किस वर्ष के sports star east sports conclave में भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी तीता साधु ने इमर्जिंग हीरो इमर्जिंग हीरो पुरस्कार जीता? तो ये है 2023। तीता साधु ने 2023 sports star east sports conclave में इमर्जिंग हीरो पुरस्कार जीता है। सीएम योगी ने किस शहर में वीएफएस ग्लोबल के वीज़ा केंद्र का उद्घाटन किया? तो ये है लखनऊ। सीएम योगी ने लखनऊ में वीएफएस ग्लोबल के वीज़ा सेंटर का उद्घाटन किया। मन्नापुरम फाइनेंस के एमडी वीपी नंद कुमार को हुरुन इंडिया पुरस्कार किस वर्ष मिला था? तो ये है 2022। मन्नापुरम फाइनेंस के एमडी वीपी नंद कुमार ने 2022 में हुरुन इंडिया अवार्ड प्राप्त किया। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय भारत रंग महोत्सव के किस संस्करण का आयोजन कर रहा है? तो ये है बाईसवें। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय भारत रंग महोत्सव के बाईसवें संस्करण का आयोजन कर रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा शहर ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला दूसरा नगर निकाय बन गया है? तो यह इंदौर। इंदौर ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला दूसरा नगर निकाय बन गया है। लेह में राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? तो ये है बारहवां। राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का बारहवां संस्करण लेह लद्दाख में आयोजित किया गया था। किस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो यह एरन फिंच। एरन फिंच ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए पी I S A परीक्षा आयोजित करने के लिए O C D O E C D के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो यह है गुजरात। गुजरात सरकार ने सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए पी I S A परीक्षा आयोजित करने के लिए ओ ई सी डी के साथ एक समझौता हस्ताक्षर किया है। आखिरी क्वेश्चन देखिए, बारह फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस महापुरुष की 200वीं जयंती के साल भर चलने वाले समारोह की शुरुआत की? तो ये है महर्षि दयानंद सरस्वती। 12 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में महर्षि दयानंद सरस्वती की 200वीं जयंती के साल भर चलने वाले समारोह की शुरुआत की। कैसा लगा आपको ये सेशन, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने अटेंडेंस मार्क करना बिल्कुल ना भूलें, हमें अपनी प्रेजेंस जो है वो बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें। शाम चार बजे का जो डेली जीके क्विज़ का सेशन है उसे देखना ना भूलें और कल सुबह आठ बजे फिर मुलाकात होगी आप सभी के साथ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। Thank you very much guys, thank you, thank you very much.